बाई अब इंतिजार की घणिया खत्म होई आने वाला है दकपिल शर्मा शोव पर भोजपुरी तड़का और आपको बता दे जैसे जैसे इस शोव के स्निक पेश्क शॉट आ रहे हैं हम आपको इससे रिलेटेड हर जानकारी दे रहे हैं आपको बता दे अब जो इस निक पिक शॉट रिलीज हुआ है वो बच्चा यादों का रिलीज हुआ है जी हाँ बच्चा यादों किस तरह से भोजपुरी सिलेब्रिटी के होटों पर हसी लाते हैं पूरा इस निक शॉट उस पर ही है तो पहले तो वो सभी को प्रणाम करते ह निरहुआ और पवन सिंग के साथ जम के डांस करते वैसे बच्चा यादों के डांस की स्कील तो आप सभी जानते होगे यहाँ पर बच्चा यादों ने आमरपाली की और काजल की दोनों की क्लास ली, अब क्लास कैसे ली? भाई बच्चा यादों ने आमरपाली से कहा कि आपने सबसे ज़्यादा फिल्में तो निरहुआ के साथ की है लेकिन सबसे सुपर हिट गाना पवन सिंग के साथ दिया वो भी राते दिया गुता के पिया क्या क्या किया फिर काजल रागवानी पे आए काजल रागवानी के लिए भी सेम उन्होंने वही कहा कि आपने बहुत सारी फिल्में खिसारी के साथ की है लेकिन काजल रागवानी के साथ भी उन्होंने वही किया जी हाँ काजल रागवानी को कहा कि सभी के तो आसु छलकते हैं आपकी जवानी कैसे छलकती है इस पर भई पवन सिंग जोरुदार हसने लगे यहां इस बार का ये एपिसोड सभी को हसा कर ही जाएगा वैसे आपको बता दें कि पवन सिंग काफी शर्मिले हैं लेकिन इस एपिसोड में ये जुरव पूरा एपिसोड आएगा उसमें पवन सिंग पूरी तरह से आपको हसते खिल खिलाते दिखेंगे वैसे पवन सिंग बहुत कम हसते हैं और काफी शर्मिले हैं लेकिन यहां ये दोनों चीजे बिल्कुल गाइब रहेंगे न वो शर्माएंगे और हसेंगे तो इतना कि आपको हसी आ जाएगी और तो और जाते जाते ये भी सुन लेजिए कि बच्चा यादो आमरपाली दूबे और दिनेस लाल यादो निरहुआ के साथ नेक्स्ट फिल्म बनाने वाले हैं उस फिल्म का नाम होगा निरहुआ चलल बाथरूम अब भाई जे शो में इतनी मस्ती होगी उसे देखने के लिए तो भाई आखें तो तरसेंगे ही लेकिन हमने तो जैसे पहले ही कहा था इंतिजार हुआ ख़त्म और आप इस शो को देख सकते हैं सनीवार और रविवार साधे नव बजे सोनी टीवी पर भूझपुरी जगत की हट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करनाम बिल्कुल न भूले